नमस्कार मैं हूँ सचिदानंद वसेष्ट सजनो किस नक्षत्र के लड़के से किस नक्षत्र की लड़की का बेवाह होसकता है इस वीडियों में आपको ये जानकारी मिलेगी अब ये नक्षत्र है भरणी और बरणी नक्षत्र में लड़के का नाम हो सकता है ली लू ले लो तो उन ली लू ले लो जो लड़के का नाम है तो उससे यहां पर अगर अस्विनी नक्षत्र है तो 33 गुन आते हैं द्विर्द्वाद इसके अंदर नक्षत्र का जो है दोस आ जाता है एक नक्षत्र से दूसरा नक्षत्र बारवा हो तो वहाँ पर महादोस होता है जहां तक हो बचना चाहिए लेकिन रासी मैत्रीक है इसलिए ऐसा कोई दोस मान्य नहीं है दूसरे नमबर पर इसके अंदर भरनी से भरनी नक्षत्र ळी लू लेलो की लड़की है और ली लू लेलो यही जो है लड़का है तो यहाँ पर आप विवा करेंगे तो 28 गुनाएंगे लेकिन चरन अभेद हो जाए जैसे ली अक्सर है लड़की का और लो अक्सर है लड़के का तो यहां पर चरन अभेद होने के कारण से यहां विवाफ हो सकता है 28 गुन मिलेंगे और अब लड़की का जो गहें भरनी नक्षत्र के लड़के के साथ लड़की का कृतिका नक्षत्र है और कृतिका नक्षत्र का पहला चर्णख है तो मेस रासी में आएगा 29 गुण मिलेंगे गण दोस होगा तो इसमें राशी मेत्री होने के कारण से आप इसको कर सकते हैं और कृतिका नक्षतर कहीं तीसरा दूसरा तीसरा चोथा चरनक है तो उसके अंदर गुन आएंगे राशी हो जाएगी ब्रस और गुन मिलेंगे इसके अंदर बीस तो ऐसी और जो गंदोस और दूसरा दोस आताँ है इसको जहां तक हो नहीं करना चाहिए लड़की की रासी है ब्रस और रोईनी नक्षतर हो तो ओ वा वी वू यह जो अक्षर है रोईनी नक्षतर में आते हैं और भरणी नक्षतर के लड़के से इसका जो है विवा साड़े तेईस गुण मिलेंगे द्विर्दादस दोस आएगा तो यहां पर जहां तक हो वहां तक नहीं करना चाहिए बरनी नक्षत्र का ही जो है लड़का के और नक्षत्र आगया म्रग सिर वे वो अक्षर अगर है तो म्रग सिर के दो चर्ण आते हैं क्षर यहां पर साड़े चोधा ही गुण मिलेंगे नाड़ी दोस और द्विर्दादस दोस आता खे तो यहां पर नहीं करना चाहिए मरग से नक्षत्र का तीसरा चोथा चरण कै की इस नाम की लड़की से बरनी नक्षत्र के लड़के से अठारा गुण मिलेंगे और नाड़ी दोस आएगी तो यहाँ पर भी नहीं करना चाहिए बरनी नक्षत्र का लड़का कै और आर्दा नक्षत्र की लड़की है कूग है अड़ैच है इस नाम की अगर लड़की है तो 27 गुन आते गए और आप इसमें विवा कर सकते हैं और इसके बार लड़की कूग है डैच है और के के अक्सर के को है ही इसमें जो कह है के को है तक मिथुन रासी आती है इसमें 27 गुन मिलते हैं इसको भी आप कर सकते हैं ही अक्सर में 29 गुन आ जाते हैं उसको आप कर सकते हैं और पूशै ने ठै के को है ही पुनर वसू और ही इसमें रासी तो हूँ ये जो अक्सर है हूँ हे हो डा ये जो अक्सर है ये पुखे नक्षत्र में आ आ जाते हैं नाड़ी दो छाता है साढ़े किस गुण मिलते हैं इसको भी नहीं करना चाहिए असलेखानक शातर लड़की का अगर है तो उसके अंदर डी, डू, डे, डो अकसर होते हैं और लड़के के अकसर ला, ला ली लू ले लो यह जो अक्सर हैं यह इसके अंदर आ जाते हैं तो इसमें 24 गुण होते हैं और 25 गुण के साथ में गनदोस आता है डी डू डे डो असलेशा नक्षत्र की अगर लड़की है तो उससे भरणी नक्षत्र का लड़का उसका बीस गुण मिलता है गन दो साता है नमम पंचम दो साता है राशी मेत्री के कर सकते हैं लेकिन मध्यम मिलान होगा मो टा टी टू ये अक्षर अगर लड़की के हैं और बरणी नक्षत्र का लड़का जिसका की ली लू ले लो अक्षर हैं तो वहाँ पर अठारा गुण आएंगे और नाडी दोस और नमम पंचम होगा नहीं करना चाहिए उत्रा फालगुनी मो अक्षर में पहला चरण और बरणी नक्षत्र का लड़का 26 गुण आएंगे नमम पंचम दोस आएगा लेकिन फिर भी आप यहाँ पर वेवा कर सकते हैं राशी मेत्री होने के कारण से टा टी टू मो टा टी टू अक्षर जो हैं हुए अब टे टो पा पी अब टे अक्षर के अंदर उत्रा फालगुनी नक्षत्र है बीस गुणाएंगे यहाँ पर नहीं करना चाहिए और टी टू टे अक्षर के अंदर यहाँ पर साड़े बाइस गुणाएंगे और सड़ास् चाहिए पू से अने ठे यहाँ पर बीश गुणाएंगे शड़ा स्टक दो साएगा यहाँ पर भी नहीं करना चाहिए और पे-पो अक्सर में केवल पांच गुणाएंगे तो पे-पो-अक्सर की लड़की अगर है तो वो भरणी नक्षत्र से उसका विवा नहीं होना और भरनी नक्षत्र का लड़का के रारी अक्षर अगर आया तो साड़े चोधा गुण मिलेंगे गंडोस आएगा नाडी दोस आएगा नहीं करना चाहिए और भरनी नक्षत्र का लड़कार स्वाति नक्षत्र की है अगर रू, रे, रो, ता अक्सर आजाए तो वहाँ पर साड़े 29 गुण मिलेंगे यहाँ पर आप विवाह कर सकते हैं और ती, तू, ते विशाका नक्षत्र के तीन चरण और भरनी नक्षत्र के साथ में साड़े 22 गुण आएंगे और यहाँ पर तो अक्सर जहाँ पर लड़की का आजाएगा तो भरनी नक्षत्र के लड़के के साथ में साड़े 16 गुण और गंदोस और सड़ास्टक दोस आता है विवाह नहीं करना चाहिए ना नी नू ने नक्षत्र अगर होंगे तो यहाँ पर अनुराधा नक्षत्र होगा साड़े 15 गुण होगे इसके अंदर नहीं करना चाहिए नो या यी यू इसमें साड़े अठारा गुण होंगे गण दोस और सडास्टक दोस होगा बकूर दोस होगा इसमें भी नहीं करना चाहिए ये यो भा भी मूल नक्षत्र होता है और इससे जो है भरणी नक्षत्र के लड़के में बीस गुण गण दोस और नमम पंचम दोस आता है इसमें भी नहीं करना चाहिए पूर्वा साड तो नक्षत्रों के अनुसार जो ये अक्षर आते हैं तो ये यो भा भी मूल और भू धा फा धा ये पूर्वा साड नक्षत्र आता है तो उसमें भी अठारा गुण आते हैं नाडी दोस आता है दृद्वादस दोस आता है इसमें भी जो है नहीं करना चाह ये भे अक्सर के अंदर उत्रा साड नक्सतर आ जाता है यहां पर 26 गुण मिलते हैं नमम पंचम दोस होता है ऐसी इस्तिति में राशी मैत्रिक है तो आप यहां पर भी कर सकते हैं भो जा जी ये उत्रा साड के आखरी तीन चरण है तो उसमें 28 गुण आते हैं इसको आप कर सकते हो खी खू के खो अक्सर की लड़की है और भरने नक्सतर का लड़का के तो 26 गुण आते हैं आप इसको कर सकते हो गागी नक्सतर धनिष्टा गागी दो चरण उसके अंदर आप नहीं कर सकते हैं क्योंकि 11 गुण मिलते हैं और गूगे इन अक्सरों में भी आप नहीं कर सकते क्योंकि वहाँ पर भी 11 गुण मिलते हैं गणदोस नाड़ी दोस और योनी दोस वहाँ पर आते हैं गो सा सी सू इसमें 21 गुण आते हैं लेकिन गणदोस आता है इसलिए इसको नहीं करना चाहिए से सो दा दी इसके अंदर पूरवा भाद्रपद नक्षत रहाता गए और इसमें पच्चीज गुन आते हैं तीन नक्षत्रों में तो तो वहाँ पर आप कर सकते हो और आखरी जो नक्षत रहा है सो तो उसमें साड़े 21 गुन आते हैं उसमें भी आप कर सकते हो और दूत है जह यह अक्सर जो यह लड़की के हैं तो वहाँ पर साड़े सोला गुणों में नहीं करना चाहिए और इसके अलावा दे, दो, चा, ची इसमें साड़े चोबिस गुण आएंगे यहाँ पर एक दुर्दादस दोस भी आएगा लेकिन यह जानकारी, आपको हमने नक्षत्रों के आधार पर किस नक्षत्र से, किस नक्षत्र की लड़की के साथ में बेबा हो सकता है, किस के साथ में नहीं हो सकता, करना चाहिए, या नहीं करना चाहिए, यह हमने आपको बताया, और अब, आपको अगर किसी भी चीज़ की जरुरत ह तो इन नम्बरों पर संपर्क करके कार्याले से जो है संपर्क करके कार्याले की सेवा अरपन करके और जो भी आप जानना चाहते हैं जानकर के लाब उठा सकते हैं नमस्कार